अश्कार दोस्तों मैं अनिल सर्मा अपने एक नए वीडियो आईसो मेरेज्म समावयवता के साथ आपका स्वागत करता हूँ आज हम आपके साथ समावयवता पर चर्चा करने जा रहे हैं समावयवता जिनका molecular formula same लेकिन structural या three-dimensional form डिफर करता है ऐसी विवस्ता को आईसो मेरेज्म या समावयवता की नाम से जानते हैं इसके दो प्रकार होते हैं एक structural यानि सरंचनात्मक और दूसरी stereo यानि त्रिविम समावयवता त्रिविम समावयवता पर हम अगली वीडियो में चरचा करेंगे आज हम अपनी सरंचनात्मक structural आईसो मेरेज पर चरचा करेंगे सरंचनात्मक समावयवता में molecular formula सेम होगा लेकिन जो isomer समावयवी होंगे वो अपनी सरंचना में बिविदता भिन्नता रखेंगे इसके आदार पर सरंचनात्मक समावयवता के पांच प्रकार बताए गई है chain isomerage, position isomerage, functional isomerage, metamerage, tartomerage वहीं त्रिविम समावयवता की बात करें तो इसके प्रकार बता देते हैं इसके दो प्रकार हैं, एक जियामिती समावयवता यानि geometrical isomerage और दूसरी प्रकास्यक यानि optical isomerage अब हम बात करते हैं सरंचनात्मक समावयवता के प्रकारों पर सबसे पहले सरंकला सरंकला यानि chain isomemaryg सभी सरंकला को हम उदारण के साथ आप को समझाएंगे chain isomemaryg में सरंकला यानि word root मूल पेतरक सरंकला की लंबाई में बिन्नता बिविदता देखने को मिलेगी ये basic concept है मैंने उदारण लिया है molecular formula C4H9OH का इसको मैंने दो सरंचना में लिख दिया है एक सरंचना में वर्ड रूट में चार कारवन जो कि आपको कॉलम में दिख रहे हैं और वहीं दूसरी सरंचना में वर्ड रूट यानि मूल पेतरक सरंखला में तीन कारवन है तो यहां वर्ड रूट 4 यानि वियूट नाम चलेगा यहां वर्ड रूट 3 यानि प्रॉप नाम चलेगा ये अंतर होता है स्रंकला समावेवता के समावाईवियों में molecular formula दोनों का से में लेकिन structural में भी chain length में भी अगर differ करते हैं तो chain isomerage में इसका नाम होता है butane 1ol इसका नाम होता है इसका numbering कर देंगे इधर से 1,2,3 तो 2 methyl propane 1ol क्योंकि functional group OH वर्ड रूट के first carbon से लगा है दूसरी समावेवता position isomering जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है position means consistency इसमें किसी भी functional group किसी भी sub-instituent या किसी भी unsaturated double bond या triple bond की position में differ, बिननता, बिवेदता देखने को मिलेगी जैसे मैंने यहाँ molecular formula C4H9OH लिया है, इसको दो structure में मैंने लखा है, first structure में आप देखेंगे कि OH functional group वर्ड रूट के first carbon से लगा है, position यहाँ है, one, first वहीं दूसरी structure में same functional group OH वर्ड रूट के second carbon से लगा है, तो यह functional group की with respect to वर्ड रूट पोजीशन डिफर है, ऐसे types, isomer, position isomers और यह phenomena position isomerism कहलाती है, नाम हम दे सकते हैं, butane 1-ol और butane 2-ol, third isomering, functional isomering, molecular formula same है, आप नाम पे जाएए, functional means किरियात्मक, समावयवता, मतलब, इस समावयवता के प्रकारों में molecular formula same होगा, लेकिन किरियात्मक समावयवी भिन्न होंगे, मैंने इस molecular formula के साथ, दो structural isomer लेके हैं, एक में functional group OH, alcohol है, और दूसरे में functional group ether है, alcohol ether के साथ, aldehyde ketone के साथ, functional isomering देता है, तो इसको यह butane banol और यह हो गया, ethoxy ethene, या common नाम बोलते हैं, तो diethyl ether भी बोल सकते हैं, ऐसी types functional isomering कहलाती है, चोथी पर बात करते हैं, metamering, metamering का मतलब होता है, मध्या वयवता, मतलब इसमें ऐसे functional group आपको लेनी पड़ेंगे, जिसके दोनों end या दोनों सिरों पर, दो alkyl group लगी हैं, जैसे आप ether ले सकते हैं, जैसे आप keton ले सकते हैं, मैंने ether का example लिया है, molecular formula वो ही लिया है, आपकी सुविदा के लिए मैंने एक ही molecular formula सभी isomerage में प्रयूक्त किया है, इसमें आप देखेंगे कि functional group के दोनों end पर same alkyl group है, यह symmetrical ether है, simple ether है, जैब कि इसी molecular formula के साथ दूसरे isomerge में functional group के एक end पर methyl, जैब कि दूसरे end पर normal propyl है, इसका मतलब यह asymmetric है, दोनों alkyl group same नहीं है, डिफर हैं, तो AC isomerage में जिसमें functional group के दोनों end पर alkyl group के size में या number of carbon में बिविधता देखने को मिल ले, उसको metamering या मद्यावयवता कहते हैं, अगर आप इनकी position देखें, तो यहाँ position मद्य में है, लेकिन यहाँ position बोल सकते हैं कि terminal है, तो AC taps metamering कहे जाते हैं, यह centric है और यह eccentric है, यानि terminal है, last totomering इसको चलावयवता भी कहते हैं, molecular formula C3S6 olea है, चलावयवता में keto और enol isomerage भी कहते हैं, मतलब इस isomerage में keto functional group, जो LDLIA ketone में देखने को मिलता है, polarity की बज़े से यह pi bond more electron negative oxygen की तरफ shift हो जाता है, और उस पर negative charge आ जाता है, और carbon पर positive charge आ जाता है, यह carbon जो carbonil carbon से लगे हैं, यह alpha carbon बोले जाते हैं, alpha carbon पर hydrogen यानि alpha hydrogen, proton की form में इस O negative के पास shift हो जाता है, और finally यह O, OH में change हो जाता है, और यह जो pi bond है, वो carbonil carbon और alpha carbon के बीच में shift हो जाता है, तो इस प्रकार से यह बन जाता है in, और यह हो गया all, तो enol, keto form, dynamic equilibrium के जरीए enol में change हो जाता है, ऐसा enol का keto और keto का enol में, जो inter-conversion होता है, वो totomarism कहलाता है, इस प्रकार structural isomarism के यह 5 और टैप्स खतम होते हैं, अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो आप इसे like, share, subscribe जरूर करें, मिलते हैं, आप से नई वीडियो के साथ बहुत बहुत धन्यवाद,